मैम, मैंने Paytm sound box को रिटर्न रिक्वेस्ट किए हुए थे और मेरा साउंड बॉक्स है पिकअप भी हो गया। हम जानना चाह रहे हैं क्या मेरा साउंड बॉक्स डीएक्टिवेट हुआ या नहीं?
जी। ओके, आप कहना चाह रहे हैं साउंड बॉक्स रिटर्न करा दिया है, लेकिन आ, आपका जो साउंड बॉक्स डीएक्टिवेट हुआ है कि नहीं हुआ है, आप ये जानना चाहते हैं ना?
जी मैम।
ओके दिवाकर जी, आप निश्चिंत रहिएगा, हमने डिटेल चेक किया आपके रजिस्टर नंबर पे साउंड बॉक्स आपका डीएक्टिवेट है सर ऑलरेडी।
डीएक्टिवेट है मैम?
हाँ जी, बंद है साउंड बॉक्स।
आज के इस video में हम लोग Paytm sound box को डीएक्टिवेट करना सीखेंगे। दोस्तों, मैंने कस्टमर केयर में बात की है और आपने सुना कि मेरा Paytm sound box पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो गया है। मैंने Paytm sound box को डीएक्टिवेट कैसे किए हैं इसका complete process इस video में दिखाने वाला हूं, तो इस video को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए और इस video को केयरफुली वॉच कीजिए, तभी आप अपने Paytm sound box को पूरी तरह से डीएक्टिवेट कर पाएंगे। तो चलिए video को शुरू करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे जिन्होंने Paytm sound box को एक रुपया या फ्री में ऑर्डर कर लिए और जब हर महीने 125 रुपया कटने लगे तो वह Paytm sound box को रिटर्न करना चाहते हैं, लेकिन कई वीडियो देखने के बाद भी वह अपने Paytm sound box को रिटर्न नहीं कर पा रहे हैं। इस video को देखने के बाद आप अपने साउंड बॉक्स को परमानेंटली डीएक्टिवेट कर पाएंगे। Paytm sound box को डीएक्टिवेट करने के लिए Paytm sound box के पीछे दिए हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करना होगा और कस्टमर केयर से बात करना होगा। अगर आप Paytm for business customer care से बात नहीं कर पा रहे हैं तो इसका कंप्लीट वीडियो मेरे चैनल पर है, आप उस वीडियो को देखकर Paytm for business customer care से डायरेक्ट बात कर सकते हैं। आप Paytm for business customer care से अपने Paytm sound box को रिटर्न करने का रिक्वेस्ट करेंगे। जब आपसे रीजन पूछा जाएगा कि आप अपने साउंड बॉक्स को क्यों रिटर्न करना चाहते हैं, तो आप रीजन में सिर्फ यही कहेंगे कि आपका शॉप क्लोज हो गया है, इसलिए आप अपने साउंड बॉक्स को रिटर्न करना चाहते हैं। कस्टमर केयर वाले आपको तरह तरह के ऑफर देंगे, आपको उसके ऑफर को एक्सेप्ट नहीं करना है। मेरे केस में कस्टमर केयर वाले ने मेरे साउंड बॉक्स का charge जीरो तक कर दिए, लेकिन मुझे अपने साउंड बॉक्स को रिटर्न करना था, इसलिए उसके ऑफर को एक्सेप्ट नहीं किए। अगर आप भी अपने Paytm sound box को परमानेंटली डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आपको कस्टमर केयर का ऑफर एक्सेप्ट नहीं करना है और अपना साउंड बॉक्स को डीएक्टिवेट करने का रिक्वेस्ट करना है। कस्टमर केयर वाले आपसे पिकअप एड्रेस पूछेंगे, आप केयरफुली अपने पिकअप एड्रेस को नोट करवाएंगे जहां से आप अपने साउंड बॉक्स को पिकअप करवाना चाहते हैं। अगर आप किसी शहर या शहर के आसपास से बिलोंग करते हैं तो आपका साउंड बॉक्स जल्द पिकअप हो जाएगा। 10 से 15 दिन के अंदर कोई डिलीवरी बॉय आएंगे और आपका Paytm sound box को पिकअप करके ले जाएंगे। अगर 10-15 दिन के अंदर कोई डिलीवरी बॉय नहीं आते हैं तो आप दोबारा Paytm sound box को रिटर्न करने का रिक्वेस्ट करेंगे। इसी तरह आपको Paytm sound box return request करते रहना जब तक कि आपका Paytm sound box pickup ना हो जाए। मेरे केस में मैंने 4 बार रिटर्न रिक्वेस्ट किए, उसके बाद मेरा Paytm sound box pickup हुआ। जब आपका साउंड बॉक्स पिकअप शेड्यूल हो जाएगा तो पिकअप कंपनी के द्वारा आपके पास एक confirmation message आएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। साउंड बॉक्स पिकअप होने के बाद पेटीएम से एक मैसेज आएगा कि आपका ओल्ड साउंड बॉक्स अनमैप हो गया है और अब आपका साउंड बॉक्स का charge नहीं लगेगा। साउंड बॉक्स पिकअप होने के 4 से 5 दिन के बाद आप Paytm for business customer care में कॉल करेंगे और आप उनसे पूछेंगे कि आपका साउंड बॉक्स डीएक्टिवेट हुआ या नहीं। अगर आपका साउंड बॉक्स डीएक्टिवेट नहीं हुआ है तो आप उनको बताएंगे कि आपका साउंड बॉक्स पिकअप हो गया, तो वो आपका साउंड बॉक्स डीएक्टिवेट कर देंगे। इस तरह से आप अपने साउंड बॉक्स को परमानेंटली डीएक्टिवेट कर सकते हैं।